किसी भी प्रकार की पूजा हो, उसमें नारियल और कलश का बड़ा महत्व होता है। या तो नारियल कलश के साथ होता है या नारियल अकेला ही पूजन में लिया जाता है। सवाल ये है कि यहाँ जो हम नारियल पूजा में लेते हैं, चाहे वह गृह प्रवेश हो, चाहे वह शादी ब्याह का समय हो, सगाई संबंध का समय हो, चाहे नवरात्रा स्थापना का समय हो, कोई भी मांगलिक और शुभ काम होता है तो ब्राह्मण हमसे नारियल अवश्य मंगवाता है। तो जब हम पूजा पाठ प्रारंभ करते हैं तो ऐसी स्थिति में नारियल को किस तरह से रखना उचित रहता है, किस तरीके से उसे रखना शास्त्र सम्मत माना जाता है, किस तरीके से उसे रखना हमारे घर की सुख, शांति, समृद्धि, वैभव, आरोग्यता के लिए अच्छा माना जाता है। मैं आज इसी के संबंध में आपसे विचार विमर्श करूँगा, अपने विचार शेयर करूँगा। आपने यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर करें। यदि आप शेयर करना चाहे तो कर सकते हैं। कोई भी आपका कमेंट हो आप अवश्य लिखें। हाँ, तो मैं आपको ये बता रहा था कि जिस समय हम किसी भी प्रकार का पूजा पाठ करते हैं, ब्राह्मण हमसे पूजा सामग्री के साथ एक नारियल, जिसे श्रीफल भी कहते हैं, अवश्य मंगवाता है और उस पर सबसे पहले लच्छा बांधता है और उसके बाद यदि केवल नारियल ही भगवान के सामने रखना है तो उसे रखता है। सवाल है कि वो जो भगवान के सामने नारियल रखा जाएगा वह किस तरीके से रखा जाएगा, बात नंबर एक। बात नंबर दो, यदि वह कलश पर रखा जाता है, रखा जाता है लेटाकर तो कैसे रखेंगे, और यदि खड़े रूप में उसे रखा जाता है तो हम कैसे रखेंगे। ये रखने का सिस्टम समझने के पहले आप एक बात अवश्य जान ले कि नारियल का सुलटा भाग कौन सा होता है और उल्टा भाग कौन सा होता है। सामान्यतया जनसाधारण यह मानकर चलता है कि जिस तरफ से नोक नारियल की होती है वह नारियल उस तरफ से ही सुलटा होता है, जबकि यह गलत है।
हम जब उस नारियल को बधारते हैं, यानी कि फोड़ते हैं, तो हम यह पाएंगे कि नोक की तरफ नहीं बल्कि दूसरी तरफ जहां वह पेड़ से लगा हुआ था और डाली से टूट कर नीचे गिरा या हमने तोड़ा है, उस साइड में उसकी तीन आंखें होती है। स्वाभाविक है कि जिस साइड में आंखें होगी वही साइड नारियल का ऊपरी भाग मुख्य भाग माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि नारियल में ब्रह्मा, विष्णु, महेश का वास होता है और नारियल श्रीफल जहाँ होता है वहाँ माँ लक्ष्मी का भी वास होता है। तो लच्छा बांधने के बाद यदि केवल हमें भगवान के सम्मुख वह श्रीफल या नारियल रखना है तो उसका वह भाग जो डाली से टूटता है या तोड़ा गया है वह भाग हमारी तरफ होना चाहिए, ताकि हमें ब्रह्मा, विष्णु, महेश रूपी वह श्रीफल जो है वह हमें देखता हुआ हो। यदि इसे लेटी हुई अवस्था में तांबे के लोटे पर या मिट्टी के कलश पर रखना है लेटी हुई अवस्था में हॉरिजॉन्टल, तो उस परिस्थिति में भी नोक वाला भाग पीछे और हमारे सामने जो डाल से टूटा हुआ भाग होता है वही होना चाहिए। यही सही तरीका होता है। और मान लो यदि हम इसे कलश में या अपने तांबे के पात्र पर या और कोई किसी भी धातु के पात्र पर रखना चाहते हैं तो हम यह मानकर चलते हैं कि उस पात्र में सभी तीर्थों का जल है और यह सोचते हुए उसमें अक्षत है, पुष्प है आदि डालने के बाद हम अशोक के पत्ते या और जो शुभ एवं मांगलिक वृक्ष होता है उसके पत्ते लगाकर उसके ऊपर हम नारियल रखते हैं। लेकिन यह नारियल रखते वक्त इसका नोक वाला भाग नीचे की ओर होना चाहिए और ऊपर की तरफ वह भाग जिसे मैंने बताया जो डाल से लगा हुआ होता है वह होना चाहिए, ताकि वह सीधा नारियल रखने में आए और हमें शुभता प्रदान करे। यदि हम ऐसा नहीं करते हैं और उल्टा नारियल रख देते हैं घर में तो निश्चित रूप से अन्न जानी परेशानियां, अनजाने संकट हमारे घर में उत्पन्न हो जाते हैं और दरिद्रता का भी वास हो सकता है, हारी बीमारी भी घर में हो सकती है। तो इस प्रकार से मैंने आपको अभी जो बात शेयर करी वह यह है कि पूजा के समय या रोज़ाना भी अगर आप अपने मंदिर में नारियल यानी कि श्रीफल रखते हैं कलश पर, तो वह रखने का सही और उचित तरीका क्या होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको यह बात समझ में आ गई होगी। अगर किसी भी प्रकार का कोई डाउट्स हो तो आप उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।